हम सभी अपने घरों में पेड़ पौधे लगाते हैं। घर के आंगन और बगीचे की रौनक को बढ़ाने वाले ये पौधे हमें कंगाल भी बना सकते हैं। ये पौधे भले ही वातावरण को शुद्ध रखने में मदद करते हैं, लेकिन वास्तु के अनुसार इन पेड़ पौधों का संबंध हमारे भाग्य और दुर्भाग्य से होता है। आइए जानते हैं कुछ ऐसे पेड़ पौधों के बारे में जो देखने में तो लगते हैं सुंदर, लेकिन घर में दुर्भाग्य लेकर आते हैं। हमारा घर हो या कार्यालय, कहीं पर भी हमें कभी भी कांटेदार पेड़ नहीं लगाने चाहिए। ध्यान रखें, यहाँ हम पेड़ की बात कर रहे हैं, छोटे पौधों की नहीं। जैसे गुलाब का पौधा पेड़ की श्रेणी में नहीं, पौधे की श्रेणी में आता है। तो गुलाब में कांटे होते हैं, लेकिन गुलाब को हम घर में और ऑफिस में या कार्यालय में भी लगा सकते हैं। लेकिन कैक्टस या इस तरह के और कांटेदार पौधों को हमें अपने घरों में नहीं लगाना चाहिए। इसके अलावा कुछ बड़े पेड़ जिसमें कांटे होते हैं, इन्हें भी हमें घरों में नहीं लगाना चाहिए। लेकिन क्या करें अगर कोई ऐसा पेड़ पहले से ही हमारे घर में लगा हुआ है, कोई कांटेदार पेड़ पहले से ही लगा हुआ है, तो क्या उसे कटवा दें? बिल्कुल नहीं। हरे भरे पेड़ को कभी नहीं काटना चाहिए, कभी नहीं कटवाना चाहिए। हरा भरा पेड़ काटने से बहुत पाप लगता है। तो अब इसका उपाय क्या है? अगर कोई पेड़ पहले से ही हमारे घर में लगा हुआ है और अब हम उसे काट भी नहीं सकते, तो उसका वास्तु दोष दूर करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? उसके लिए आपको उस पेड़ के आसपास वहीं ज़मीन पर तुलसी जी का एक पौधा रोपित कर देना चाहिए। तुलसी जी घर के सारे वास्तु दोष को समाप्त कर देती हैं। तो अगर आपके घर में भी कोई ऐसा पेड़ लगा है जिसके कारण वास्तु दोष उत्पन्न हो रहा है, तो आप उसके पास तुलसी जी का पौधा लगा दीजिए। तुलसी जी के पौधा लगाने से उस वास्तु दोष का निवारण स्वतः ही हो जाएगा। आजकल बोनसाई का पौधा घर में रखने का बहुत चलन है। माना जाता है कि बोनसाई का पौधा अगर घर में रखा जाए तो सदस्यों की प्रगति में रुकावट आती है। जिस तरह से बोनसाई का पौधा छोटा का छोटा रह जाता है, उसी तरह से घर के सदस्यों की प्रगति के रास्ते भी बंद हो जाते हैं। वहीं घर के अंदर लाल फूल वाले पौधे भी नहीं रखने चाहिए। हाँ, आप इन्हें खुली जगह या बगीचे में रख सकते हैं। इसके अलावा मरे हुए, मुरझाए हुए या सूखे पौधों को भी घर में कभी नहीं रखना चाहिए। ये भी हमारे भाग्य की उन्नति में बाधा डालते हैं। कुछ लोग बुके को घर पर सजाकर छोड़ देते हैं, जिनके कि फूल सूख जाते हैं। इन्हें भी बहुत बड़ा अपशकुन माना जाता है। कई बार बारिश के मौसम में घर में खुद ही पीपल का पेड़ उगाता है, जिसे कई बार लोग लगा रहने देते हैं, लेकिन यह भी सही नहीं है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पीपल के पेड़ को घर में भूल कर भी नहीं लगाना चाहिए, इससे धन हानि होती है।
यदि किसी कारण से आपके घर में पीपल का पेड़ उग गया है तो आपको उसे काटना नहीं है, बल्कि इसे ले जाकर किसी मंदिर में या किसी पवित्र स्थान पर लगा देना है। तो ये थे कुछ पेड़ पौधे जिन्हें अपने घर में कभी भूल कर भी नहीं लगाना चाहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।